Co-powered by Tecno.
इस वक्त मैं मौजूद हूं Moradabad जनपद में। मेरे साथ बात करने के लिए सनातन धर्म से जुड़े हुए लोग हैं, धर्मगुरु भी हैं। सीधा इनसे जानेंगे। तो त्रिपुरा में एक घटना हुई है, मंदिर में प्रसाद के अंदर कई चीजें ऐसी मिलाई गई हैं जो सनातन धर्म में इस्तेमाल नहीं होती, लेकिन कहीं ना कहीं लगातार बार बार सनातन धर्म पर इस तरीके के हमले लोग कर रहे हैं। क्या कुछ कहेंगे ऐसे लोगों पर, किस तरीके की कार्यवाही की मांग रही है?
देखिए, सारे विश्व में आग लगी हुई है, सारे देश आपस में लकड़ा रहे, लड़ रहे हैं। रशिया है, यूक्रेन है, उधर गाजा है, इसराइल है। लेकिन कुछ हस्ती हमारी ऐसी कि भारत इन परिस्थितियों में प्रगति कर रहा है और भारत की प्रगति यहाँ के सनातन धर्म की सशक्तिकरण है, संवर्धीकरण है। आज हमारा देश पुरानी सनातन संस्कृति में लौट रहा है, जिसके लिए अलगाववादियों, आतंकवादियों को, विध्वंसकारी शक्तियों को ये बात सहन नहीं हो रही है। आज भारत पुनः विश्वगुरु बनने की दिशा में है और जिसके कारण हमारी सब तरफ से, चाहे हमारी जीडीपी हो, चाहे हमारा सैन्य सशक्तिकरण हो, उसमें हम आत्मनिर्भर होते चले जा रहे हैं। आज हमारा नेतृत्व तो सारे विश्व को स्वीकार्य होता चला जा रहा है। यहाँ तक कि इस विश्व में शांति के लिए हमारे देश के प्रधानमंत्री को बड़े आदर के साथ बुलाया जा रहा है। तो कुछ देश विरोधी शक्तियों को ये बात नागवार गुजर रही है और उन्होंने सीधा साधा एक हिसाब लगा लिया कि हमारे हिंदू धर्म को जातियों में फूट डालें, मंदिरों पर आक्रमण करें, लव जिहाद करें, लैंड जिहाद करें और अब तो ट्रेन जिहाद भी आ गई है। तो इन सारे कुकर्मों के द्वारा वो हमारी शांति को भंग करना चाहते हैं और जो हमारा सत सनातन धर्म है उसको उकसाना चाहते हैं लोग, जिससे यहाँ पर भी दंगे हों, यहाँ पर भी थोड़ा असंतोष हो। लेकिन हम लोग, हमारा नेतृत्व इस वक्त बहुत अच्छा काम कर रहा है और हम लोग इन कायरतापूर्ण हरकतों से कभी भी अपने मार्ग से विचलित होने वाले नहीं हैं। और ये जो हरकत हुई है कि प्रसाद जैसी पवित्र वस्तु में जानवर की चर्बी मिलाकर इन्होंने हमारी आध्यात्मिक हत्या की है और ये अक्षम्य अपराध है। हम भारत सरकार से निवेदन करेंगे कि ऐसे सारे अपराधियों पर आंसू लगाएं, भीषण से भीषण उनको दंड दे, आवश्यक हो तो फांसी पर लटकाए, ताकि इन घटनाओं की पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए।
मैम, कई सवाल खड़े होते हैं, लगातार केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार ऐसे लोगों पर अंकुश लगा रही है, लेकिन उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं धर्म पे अभी भी लगातार हमले हो रहे हैं। किस तरीके का कदम सरकार को उठाना चाहिए?
देखिए, हम हर बात में सरकार की जिम्मेदारी नहीं ठहरा सकते।
मैम, सनातन धर्म के मानने वाले, मुस्लिम धर्म के मानने वाले भी पूरे देश में रहते हैं।
जी जी बिल्कुल, मैं आपकी बात से सहमत हूँ।
बिल्कुल जी, लेकिन कहीं
सनातन धर्म की बात अगर है, सनातन धर्म की बात अगर है तो सनातन धर्म की रक्षा करें।
जी मैम सर जी
देखिए, मुसलमान इस्लाम धर्म की रक्षा करने के लिए वो लोग आगे आ रहे हैं ना।
देश के प्रधानमंत्री मुसलमानों की मस्जिदों में भी जाते हैं, और मैम जाते हैं जाते हैं मस्जिदों में जो है कार्यक्रम हुआ था जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी थे, वहाँ पे मुस्लिम समुदाय के लोग थे।
नहीं जाते, हमारे नहीं जाते। ये देखिए, वो देश के प्रधानमंत्री, वो देश के प्रधानमंत्री हैं और यहाँ पर सर्वधर्म समभाव, सबका साथ सबका विकास, सबका प्रयास की बात है।
वो सारी चीजें सारी चीजें आपकी मैम आपकी आपकी बिल्कुल आपकी सारी बातें सही हैं।
इसीलिए हमारे प्रधानमंत्री वहां भी जाएंगे, हमारे प्रधानमंत्री वहां भी जाएंगे, है ना?
सरकार से क्या कुछ एक आम Moradabad की महिला की मांग रहेगी कि इन चीजों पर अंकुश लगाने की सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल। मेरी बात तो सिर्फ इतनी है कि जहां जहां पर भी सनातन धर्म और हम हिंदुओं की आस्थाओं पर आघात हो रहा है, उन सारी घटनाओं की निष्पक्ष जांच होनी चाहिए और जो भी दोषी उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दी जानी चाहिए, जिससे कि आगे ऐसा करने की हिम्मत ना हो। जब आपने ये तरह की बातें उठाई हैं तो देखिए, बॉलीवुड हमारा जो है वो कई समय से, दशकों से, कई दशकों से हमारे हिंदू धर्म के खिलाफ, हमारे सनातन धर्म के खिलाफ कितनी वो उसने एक स्ट्रेटजी ही बना रखी थी, बना रखी, हमने आज तक विरोध नहीं किया। तो वो हमारे मौन को हमारी कायरता ना समझे, है ना। अब हमारे पेशेंस का घड़ा भर गया है, ठीक है। अब हम एकजुट हो रहे हैं। एकजुट तो हम पहले भी थे, लेकिन ऐसा था कि हम ये कह रहे थे कि अतिथि देवो भव, हमारे यहाँ आने वाले हर एक का हम सम्मान कर रहे थे और उसे हम अपने यहाँ रहने की जगह दे रहे थे, ठीक है। लेकिन अगर वो ये समझ रहे हैं कि हम कायर हैं, हम बेवकूफ हैं, तो इसकी गलती है। अगर हम अपने पर आए तो हम चार को काट कर डाल देंगे।
वहां की सरकार से क्या कुछ मांग रहेगी इस पूरी घटना को?
सरकार से हमारी सिर्फ इतनी सी मांग है कि जो प्रसाद बनाने वाले लोग हैं, जो कमेटी है वहां की, उन कमेटी में सनातन धर्म को मानने वाले लोग हों। सनातन धर्म के विरोधियों को किसी भी मंदिर की जो संस्था है उसमें प्रवेश करने का या उसका पदाधिकारी होने का अधिकार नहीं हो सकता, नहीं हो सकता और नहीं होना चाहिए।
पूरी घटना हुई आपके सामने, पूरी घटना हुई, क्या कुछ कहेंगी इस पूरी घटना को लेकर?
बस यही है कि हम लोगों को एकजुट होना चाहिए हर तरीके से। जैसे मुसलमान हैं वो लोग एक चलते, एक मुल्ला जी के पीछे चलते, हमें भी अपने धर्म गुरुओं के पीछे पीछे चलना चाहिए और सिर्फ अपने धर्म को बचाना चाहिए। वहाँ पर कैसे भी या कुछ मशीन लगाओ टेस्टिंग की हर मंदिर में, हमारे साथ धोखा नहीं होना चाहिए।
और आप मोदी जी की बात नहीं, आप मोदी जी की बात कर रहे हैं, मेरा निवेदन तो शंकराचार्यों से है कि वो धर्मगुरु है ना हमारे, वो क्यों नहीं आवाज उठा रहे हैं?
मैम कहीं
उनकी एक आवाज पे सारे हिंदू जो है जुट जाएंगे। तो मेरा निवेदन तो शंकराचार्यों से है कि शंकराचार्य जो है वो आए, आह्वान करें और इस बात के खिलाफ आवाज उठाएं।
क्या क्या ऐसा कदम होना चाहिए जो इस तरीके की घटनाओं पर पूरी तरीके से अंकुश लगे? क्या सोचते हैं Moradabad की महिला क्या क्या राय देंगे, क्या कुछ कहें, अपील करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। देखिए, मैं तो सिर्फ यही अपील कर सकती हूँ कि हमारे जो भी मंदिर हैं उनकी सुरक्षा का, हर तरीके से उनकी सुरक्षा का ध्यान हम ही लोगों को रखना होगा। देखिए, मेरे घर में अगर कुछ हो रहा है तो मैं दिनेश भाई साहब से नहीं कह सकती हूँ कि मेरे घर की सुरक्षा का ध्यान रखिए, मेरे घर की सुरक्षा का ध्यान मुझे ही रखना होगा। तो हमारे शहर Moradabad के हर एक मंदिर, हर एक गली, हर एक हिंदू की रक्षा करने का दायित्व हमारा होता है। तो जहां पर भी हमारे ये धार्मिक प्रतिष्ठान है, मंदिर है, या कोई भी छोटा सा ऐसा धर्म जगह है जहाँ पर हमने अपने स्थान देव को स्थान दिया है, वहां भी अगर हमको ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसी गुमटी बनाकर बैठ गया है, पंचर की दुकान लगाकर बैठ गया है, तो हमें ये देखना होगा कि किसी भी तरह से हमारे धर्म को, हमारी आस्थाओं को नुकसान पहुंचाने वाले विरोधी तत्व तो वहां नहीं आ गए। इस बात का हमको ध्यान रखना होगा और उन्हें वहां से हटाना होगा।
अभी आपने जिक्र किया था कि कई जो पैसा होता है, जो मंदिर में जो दान इकट्ठा होता है वो सरकार के काम में जाता है, तो क्या कुछ मांग रहेगी? अभी आपने एक मांग और की।
देखिए, हमारा मांग यही है, अब जैसे वक्फ बोर्ड की जमीन है, वो वक्फ बोर्ड का मतलब मुसलमानों के पास ही रहती है। ऐसी जो भारतीय सनातन धर्म के मंदिर हैं, मठ हैं, आश्रम हैं, उनका जो भी दान है, जो भी उनको अनुदान मिलता है, वो केवल हमारे धर्म के हितार्थ खर्च होना चाहिए। अभी बीच में हमने देखा सिमी जैसे संगठन के पास हमारे मंदिरों का चढ़ावा पहुंचा, जो देश को विध्वंस कर रहे हैं। साथ ही शरणार्थी और घुसपैठिए में बहुत बड़ा फर्क है। शरणार्थी वो होता है जिसको हम शरण देते, शरणार्थी वो होता है जिसको हम शरण देते, जैसे हमने शेख हसीना को दी, तस्लीमा नसरीन को दी। और घुसपैठिया वो होता है जो जबरदस्ती घुसता है, हमारे संसाधनों का दोहन करता है और कहीं ना कहीं वो आतंकवादी घटनाओं में संलिप्त हो जाता है। जैसे शहजादा शेख था वहां का, पश्चिम बंगाल का। अभी बीच में झारखंड में भी कुछ लोग पकड़े गए जो बांग्लादेश में रहते थे, यहाँ कर उन्होंने शादियां करी, जमीनों पर कब्जे करे। तो हम ऐसे सारे घुसपैठियों का विरोध करते हैं। शरणार्थी तो हमारे अपने ही विवेक से दिए हुए लोग होते हैं, तो शरणार्थी अपने हिसाब से रहें और घुसपैठिए एक चोरों के समान होते हैं, आतंकवादियों के समान होते हैं। साथ ही हम देख रहे हैं आए दिन ट्रेन को पलटाना, ये एक सोची समझी साजिश चल रही है। और मैं देश के उन मुसलमानों से भी आग्रह करूंगा, अगर वो राष्ट्रभक्त बन के रहेंगे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के राह पे चलेंगे तो उनका सम्मान भी होगा, और अगर वो आतंकवादियों का समर्थन करेंगे तो अपना भविष्य भी खतरे में डाल लें। मेरा बिल्कुल स्पष्ट कहना, यहाँ रहना होगा तो भारत की राष्ट्रीयता के साथ रहना होगा। आप भारत की सरकार को आप मूर्ख नहीं समझ सकते कि वो गाजा में क्यों नहीं इंटरफेयर कर रहे, कि पाकिस्तान से बात करिए। आप किसको सलाह देना चाह रहे हैं? अभी एक जरा सी बात पर आप पूरा भीड़ लेकर बंबई गए, क्यों गए आपने बताइए? आप एक तरफ कह रहे हैं कि वक्फ में हम संशोधन स्वीकार नहीं करेंगे, हैं? अरे संशोधन क्यों नहीं स्वीकार करोगे? समय के अनुसार सबको बदलना चाहिए। दूसरी बात, फिर आप कहते हो हमें शरीयत चाहिए, तो जहां फायदा वहां शरीयत चाहिए। और शरीयत के हिसाब से अगर आप भारत सरकार दंड देने लगी क्या करोगे, गले काटने लगी, हाथ काटने लगी तो क्या करोगे? तो इसका मतलब हमको समझना चाहिए। हमें आज देखिए, धर्मगुरु, मैं भी धर्मगुरु हूं, मैं सियासती बात नहीं करता, राजनीति बात नहीं करता, लेकिन मैं आजकल की तारीख में देख रहा हूं अधिकतर मुस्लिम धर्मगुरु राजनीति की बात करते हैं। वो खुलकर बोलते हैं कि मोदी को वोट मत दो, बीजेपी को वोट मत दो। ये क्या है? ये धर्म नहीं है, ये सियासत है और यही अलगाववाद पड़ा है।
कहीं ना कहीं धर्म को सियासत से जोड़ रहे हैं कुछ लोग, उन लोगों के लिए क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, मैं तो साफ कहता हूं बिल्कुल, मदरसों का काम क्या है? दीन और इलाम, इल्म की वो देना, तालीम देना, ठीक है।
तालीम देना।
आज मदरसों में क्या निकल रहा है? हथियार निकल रहे हैं, देश विरोधी साहित्य निकल रहा है। स्वयं हमारे मदनी जी जमीयतुल के इतने बड़े वो हैं, वो भी साफ साफ बोल पड़ते हैं। अरे हमें अपने मुसलमानों को कुरान के अनुसार शिक्षा देकर उनको धर्म में लगाना है, उसी दिन शांति हो जाएगी। जैसे हम लोग वेदों पे पुराणों के अनुसार अपने लोगों को आज तक शांत रखे हुए, आज तक, अभी तक हमने छूट नहीं दी है। कोई भी हमारा धर्म गुरु अपने सनातन धर्मियों को कभी नहीं उकसाता, वो कहता है धर्म के अनुसार चलो। लेकिन अब हमारी, जैसे कि अभी हमारी बहन अर्चना शर्मा जी ने कहा कि अब हमारे बर्दाश्त की सहन से जो शक्ति है, सीमा, वो खत्म हो रही है। अरे 500 साल पहले भी हमारी बहू बेटियों को निशाना बनाया जा रहा था, 500 साल पहले भी हमारी संपत्ति का हरण किया जा रहा था, लूटा जा रहा था, खसोटा जा रहा था, और आज भी वही हो रहा है। तो अगर आप नहीं बदलोगे तो हमें बदलना पड़ेगा। इसलिए आतंकवादियों को खुली चुनौती है कि अब यहाँ का जो सनातनी है वो जग गया, बिल्कुल सीधा जवाब देगा, क्योंकि अपनी असमत पे, हमारी इज्जत पे कोई बात आती है तो हम ज्यादा सहन नहीं कर सकते।
सनातन धर्म सीधा जवाब देगा।
बहुत हो गया अब इतना। जो आप देखिए ना, कश्मीर के कश्मीर पंडितों की क्या गलती थी? अरे गुरु गोविंद सिंह जी के बच्चों को दीवार में चुनवाया गया था, क्या गलती थी उनकी? वही आज आप कह रहे हो। अरे गजवा हिंद क्या है? क्या हमने यहाँ के मुसलमानों को चैन से रहने नहीं दिया? कि हमने बड़ा भाई का अपना वो नहीं अपनाया? लेकिन जहां जहां मुस्लिम ज्यादा हो जाते हैं वहां हिंदुओं का रहना मुश्किल हो जाता है, चाहे अफगानिस्तान हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे बांग्लादेश हो। बांग्लादेश में क्या हो रहा है आक्रमण? तो हम इस मानसिकता को बदलना चाहते हैं, और इस मानसिकता से कहीं ना कहीं फायदा मुस्लिमों का ही होगा। नहीं तो पूरे संसार के लोग आज मुसलमान को शंका की दृष्टि से देख रहे हैं। फ्रांस में भी अलगाव है, यूरोप में भी अलगाव हो रहा है, रसिया में भी अलगाव हुआ। काहे के लिए हुआ? किसी आपने हिंदू धर्म गुरु के हाथ में ए के सैंतालीस देखी कभी? तो काहे के हमारे लादेन और काहे के धर्म गुरु है जो हथियारों के साथ चले और लॉन्चरों के साथ चले? तो ये बहुत विकृत मानसिकता है इंटरनेशनल लेवल पर, जो इस बड़े समुदाय को खतरे में डाल सकती है। हाँ, अगर वो बड़ा समुदाय हमारे सनातन शिक्षाओं के अनुरूप चलेगा तो जी और जीने दो, वो ऐसी पनपता रहेगा जैसे भारत के मुसलमान इतने खुश रहते हैं। तो मेरा तो बस यही है कि हमारे सनातन धर्म पे अब हम आक्रमण और बर्दाश्त नहीं करेंगे।
Moradabad में त्रिपुरा में मंदिर में हुए पूरे प्रकरण को लेकर बात की गई है। Moradabad के लोगों ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। शारिक सिद्दीकी, TV9 Moradabad.
Co-powered by Tecno.